तो एल्र in कैसे हैं अब दोस्तों अमीद है कि आप से वर्ष सब लोग ठीक होंगे ऑगा करके बोला है कि अगर आप का कोई भी मौड़ेट वर्ज वर्जन यूज करते हैं मौड़ेट ब्रजन मतलब समझ जो की puòसिशल ही नहीं उता वाट सबका अगर आप वह यूज करते हैं जो play store में या फिर बूल सकते हैं app store में एविलेबल नहीं और आपने उसको download करके उसको use कर रहे हैं उसको moderate version बोला जाता है अगर आप वो use करते हैं तो आपका वहाँ पर data कुछ भी हो सकता है कोई भी privacy नहीं है कोई security नहीं है ऐसा उन्होंने अपने ट्यूट करके अभी बोला है अगर आप देखेंगे उन्होंने कली ये ट्यूट करा था घटे तीन चाफ ट्यूट करें और उन्होंने साफ सब बोला है reminder to whatsapp यूज डाउन्लोडिंग फेक और modify version of whatsapp in a never good idea साफ सब का है अगर आप वाटसब का कोई भी modern version या modify version यूज कर रहे हैं तो यह आपके लिए good नहीं है आपको ऐसा यूज नहीं करना चाहिए this app sound harmless but they may work around whatsapp privacy and security guarantee वह आपके जो privacy उसको हम करती है और कोई guarantee नहीं देते कि आपके security वहाँ पर बनी रहेगी वह आपको बोलती जरूर है कि उसमें नए features होंगे पर ऐसा कुछ नहीं होता वह उल्टा आपका data वहाँ पर access करेंगे जैसे कि उनने लिखा mobile phone मालवेबर इस अपने सब्सक्राइब काउंटर security community and develop new update अगर आपका कोई friend या कोई family member अगर ऐसा कोई WhatsApp यूज कर रहा है जो कि आपको लगता है कि modify है तो आप उसको suggest करेंगी भहिया officially वाला आप यूज करें जिससे आपकी privacy बनी रही और आपका data कहीं से कहीं नहीं जाने वाला मैं इसी ट्यूट के अंदर आपको ले जा रहा हूं और वहाँ पर भी देखेंगे वहाँ पर भी उन्होंने नीचे ट्यूट करके बुरा recently our security team discover hidden malware with an app offered outside google play store from card है मोट्स देट है मतलब कि उनका यह कहना है कि हमारी टेम भी कुछ टेम पर एक रिसर्स कर रहा था वहां पर उन्हें देखा कि मोट्स एब वहां पर बहुत जादा बताए जा रहा है जो कि google play store पे नहीं है उसके बाद भी लोग उसको डाउनलोड कर रहा है और उसी में whatsapp यूज कर रहा है बट यह सब गलत है उल्टा हूँ आपका डेटा वहां पर एक्सिस कर लेंगे क्योंकि वहां पर कोई ट्रस्ट है नहीं गूगल प्ले स्टोर में क्या होता है कोई भी जो एप होती ही पूरी ट्रस्टेड होती तब गूगल को लगता है कि इस एप में कुछ खराबी हो तो को वहां से हाटा देता है तो आप देखेंगे जो भी मॉडेर ड्राप होती है वह गूगल प्ले स्टुर पर नहीं होती तो आप उसके अलावा गूगल प्ले टैस्टूर के लावा कहीं से भी आपको डांट नहीं करना चाहिए या भी हो सकते है अप इंस्रॉल नहीं करना हो जाते हैं आप वी आर कंटीनीट एफ़र्ट टुटेक्ट अब लॉग इसकाइंड ओफ फॉरवर्ड अब हम ऐसा करने वाले हैं कि अगर जो लोग ऐसे मॉड़ेट एप को यूज कर रहे हैं तो हम उनका एकाउंट को यहां पर ब्लॉक कर देंगे ताकि ऐसा और और कोई भ बचाने के लिए हम उसको लॉग कर देंगे कि आप कोई भी मॉड़ेट एप यूज ना करें मतलब किस चीज़ सीदर कहने का यह है कि अगर आप वाटसप के अलावा कोई भी मॉड़ेट वर्जन यूज कर रहे हैं बहुत सारे मॉड़ेट वर्जन आते हैं मैं नाम लेना जाओं आपको सबको बता है मॉड़ेट वर्जन होता क्या है मैं सबको मैंने वाम करा हुआ है यहाई ऐसा मत करा करो नॉर्मल जो चीज़े ऑफिशली चीज यूज करा करो इससे आपकी सिक्योर्टी और प्राइबसी दोनों बनी रहती है क्योंकि आप अपने मॉबाइल मे बैंकिंग याप भी चलाते हो और कुछ ऐसी परसनल फोटो या वीडियो भी होती है जिसका अगर कहीं से कहीं चला जाया तो आपके साथ बहुत दिक्कत हो सकती है तो अचका में ट्रॉपिक यही था कि हमें कोई भी मॉड़ेट वर्जन को यूज नहीं करना अगर आपको यहले मेरी वीडियो अच्छी लेगी है तो प्लीज लाइक जरू करें और अगर आप वाटसप से रेटेट हो ज़्यादा वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज मेरे चैनल सब्स्राइब करना ना बोलें और हो सके तो मैं इस्टागाउं पेट्रों करना भी ना बोलें और एक चीज और भोलू है दोस्तो मैंने अपना एक नया चैनल और स्टाट करा है इस वी व्लोग सनी आरोड़ा वी व्लोग इसमें मैंने अभी सेकेंड वी ब्लोग डाला है तो जाके आप जरूर देखे उस वीडियो का लिंक में आई बटन में देदूंगा तो आप जाक ल terr सकतुए कर में चार छाया हुन मैं कि अगल मैं अगलिएकि..